अस्सलाम वालेकुम, this is Doctor Samina Toufeeq from Health With Dr Samina Toufeeq YouTube channel. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। आज हम आपके बहुत ही आ, कहने पर जो आप लोग बार बार हमसे कह रहे हैं कि जिन लोगों की डिलीवरी सिजेरियन सेक्शन से होती है उनके बारे में आप गाइड कीजिए कि सिजेरियन के बाद वो अपनी बॉडी फिटनेस पर कैसे जाएं और वो किस तरह की खुराक लें जो उनको जल्दी रिकवरी और फिटनेस की साइड पर लेकर जाए। तो आइए जी वीडियो स्टार्ट करते हैं जिसमें हम आपको इसके बारे में गाइड करेंगे। जी तो आज हम बात करेंगे उन ख़वातीन की प्रॉब्लम्स के बारे में जिनकी डिलीवरी सिजेरियन सेक्शन से होती है। सिजेरियन सेक्शन एक मेजर सर्जरी है। सेवन लेयर्स में बॉडी के वो यूट्रस तक पहुंच के वो उसको कट लगाया जाता है। Females are the real heroes जिनकी इतनी मेजर सर्जरी होती है सिजेरियन की। सिजेरियन के ज़रिए बच्चे की पैदाइश होती है और छः से आठ घंटे के बाद इस मेजर सर्जरी के बाद हम मरीज़ को कहते हैं जी अब आप अपने पाँव पर खड़े हो सकते हैं, और बारह घंटे के बाद वो रूटीन में चल फिर सकती हैं और अपने खाना पीना, चलना, बच्चे की केयर करना स्टार्ट कर देती हैं। तो ये क्वालिटी जी, ये हीरो जो हम कहते हैं कि ख़वातीन को, ये सिर्फ ख़वातीन हैं जिनमें अल्लाह ताला ने इतनी will power और इतनी स्टोर्ड एनर्जी रखी है कि इतनी मेजर सर्जरी के बाद वो अपनी नॉर्मल लाइफ पर आ जाती हैं। लेकिन इम्पोर्टेंट बात क्या है कि मैं हमेशा उनसे कहती हूँ कि नहीं, थोड़ा सा अपना ख्याल रखिए, अपने आप को रिकवर होने दीजिए, क्योंकि ये बहुत मेजर सर्जरी है। इस मेजर सर्जरी के बाद बॉडी को रिकवर होने में सिक्स टू एट वीक्स का मिनिमम टाइम चाहिए होता है। तो इसमें आप अपनी डाइट का बहुत अच्छा सा ख्याल रखिए, अपने रेस्ट का बहुत ख्याल रखिए। तो इसके बारे में ही आज की हमारी वीडियो है। तो मैं ये चाहूँगी कि आप गौर से सुनिए कि आपका सिजेरियन हो गया, स्पाइनल एनेस्थीसिया में ही आजकल मोस्टली सिजेरियन होते हैं। सिक्स आवर्स के बाद हम आपका खाना पीना स्टार्ट कर देते हैं। आप लिक्विड सेमी सॉलिड डाइट से स्टार्ट करते हैं और उसके बाद अपना खाना पीना तकरीबन बारह घंटे के बाद तो आप सॉलिड खाना शुरू कर देते हैं और चौबीस घंटे के बाद आप हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होकर अपने घर चले जाते हैं। ये तो वो सारा प्रोसेस है जो सिजेरियन में आपके साथ हुआ। इसमें आपने अपनी केयर कैसे करनी है? गो के आपके लिए सिजेरियन के बाद अर्ली मोबिलिटी, अर्ली रिकवरी करती है और हम कहते हैं कि आप वॉक कीजिए, लेकिन आपने वॉक तो करनी है, रेस्ट भी अपना बहुत ज़्यादा करना है, आपने अपना बहुत ख्याल रखना है। आप अपने बच्चे को भी जब ख्याल कर रहे हैं, उसे फीड करा रहे हैं, तो मैं आपको एडवाइस करूंगी कि आपके पास एक मुस्तकिल ट्वेंटी फोर आवर हेल्प होनी चाहिए, either from your servant, maid और योर फैमिली, जो कि बच्चे को हैंडल करें और आपके साथ आपको हेल्प करें कि बच्चे को हैंडल करने में आपको बार बार उठना ना पड़े और आपको ज़्यादा उसको चेंज करने में बेबी को या फीड कराने में मुश्किल ना हो। तो आपको हेल्प की ज़रूरत है।
ये हेल्प बहुत ज़रूरी है। आपको अपनी फैमिली से लाजमी कहना है कि मुझे हेल्पर की ज़रूरत है। आपने अपने रूटीन के काम करने हैं लेकिन विद हेल्प। दूसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, जो आप सिजेरियन के बाद जब घर पहुंचती हैं तो बहुत सी ख़वातीन को घरों में कहा जाता है कि सिजेरियन हुआ है, दूध नहीं पीना, आपने पानी ज़्यादा नहीं पीना, पेट बाहर आ जाएगा। तो प्लीज़ कीप इन माइंड, हमेशा आपने अपने बच्चे को जब खुद दूध पिलाना है, डेढ़ से दो किलो दूध आपने खुद पीना है। इससे आपके जो स्टिचेस लगे हुए हैं उनमें कोई पस नहीं पड़ती, आपको कोई नुकसान नहीं होता। दूध से ऐसा कुछ नहीं होता, दूध पीना है। पानी आप जितना ज़्यादा पिएंगी, इतना गर्मी का मौसम है इस वक्त, इतनी डिहाइड्रेशन हो रही है, पसीना आता है, इलेक्ट्रोलाइट्स निकल जाते हैं आपकी बॉडी से, और अगर आप पानी भी कम पिएंगी तो फिर आपको मसाने का इन्फेक्शन होगा। मसाने में जब इन्फेक्शन होगा तो आपका जो सिजेरियन का जो स्कार है वहाँ पे भी आपको पेन महसूस होगी और आपको लगेगा कि आपको ऑपरेशन वाली जगह पे दर्द हो रही है, लेकिन वो यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन होगा। तो आप जितना पानी ज़्यादा पिएंगी आपके किडनी उतना अच्छा परफॉर्म कर सकेंगे, आपके जो बॉडी के टॉक्सिन्स हैं वो रिलीज़ हो सकेंगे। और बजाय इसके कि जो आपको गलत कॉन्सेप्ट है मिथ्स के पेट भर जाता है, आपकी बॉडी फिटनेस आती है, आपका पेट कम होता है। आप पानी जितना ज़्यादा पिएंगे वो उतना ही आपके लिए आपकी स्किन को भी फ्रेश करेगा और आपकी बॉडी को फिटनेस में लेकर आएगा। तो अपना वाटर इनटेक बहुत अच्छा रखिए, जैसे आपके डॉक्टर ने आपके वेट के मुताबिक इनटेक के बारे में बताया, फॉलो कीजिए। अपने खाने में आपने अंडे, मटन, और अगर सीज़न है, अभी तो गर्मी का मौसम है इसमें फ़िश नहीं है, और अगर आपका मौसम ऐसा है सर्दी का जिसमें फ़िश है, फ़िश इस्तेमाल कीजिए। गर्मी के मौसम में हर तरह का फ्रूट आप खा सकते हैं, उस फ्रूट का आप मिल्क शेक भी पी सकते हैं। और अगर मौसम सर्दी का है तो नट्स का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। आप जितनी अच्छी हेल्दी डाइट लेंगी आपकी रिकवरी उतनी ज़्यादा अच्छी होगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट, खाने के साथ साथ सात से आठ घंटे की साउंड स्लीप ज़रूर लेनी है। आपकी नींद में कोई डिस्टर्बेंस नहीं होनी चाहिए। इसके लिए आपको हेल्प की ज़रूरत होगी कि बेबी को कोई देख सके, आपको बार बार बेबी डिस्टर्ब ना करे। तो आपने अपनी नींद का ख़ास ख्याल रखना है। फिर बच्चे के साथ साथ जब आपका सोना जागना डिस्टर्ब हो जाता है तो आप टाइम पर नाश्ता नहीं करते। एनर्जी लेवल जब डे शुरू होता है तो आपको एक बूस्ट चाहिए होता है। आपका नाश्ता बहुत हेल्दी और हैवी होना चाहिए। आप पेट भर कर खाना खाइए। आप जो खाना चाहती हैं नाश्ते में खाइए ताकि आपको through out the day energy मिलती रहे। और नाश्ते का वक्त पर होना बहुत ज़रूरी है। ये जो आजकल थोड़ा सा आ गया है कि आप बारह से एक बजे के दरमियान उठ रहे हैं और नाश्ता कर रहे हैं, ये आपकी रिकवरी में नेगेटिव इम्पैक्ट होगा। अर्ली उठिए, अपनी रात को जल्दी सोइए और सुबह जल्दी उठिए और टाइम पर नाश्ता कीजिए। नाश्ता टाइम पर करें, दरमियान में स्नैक्स लें, उसके बाद प्रॉपर लंच करें जिसमें आप चपाती ज़रूर लें, मटन का शोरबा, कीमा या कबाब जो भी आप लेना चाहते हैं उसके साथ प्रॉपर चपाती लें। फिर उसके बाद फिर दो घंटे के बाद कोई स्नैक्स ले लें आप, फ्रूट ले लें आप।
सैंडविच बनाकर ले लें और फिर टाइम पर डिनर कीजिए। डिनर के बाद आपने अर्ली इन बेड, ठीक है, जल्दी सोना है, जल्दी जागना है ताकि आपकी नींद भी पूरी हो, आपका through out the day food का इंटेक नॉर्मल रहे और आपका rest mental as well as physical proper तरीके से हो सके। अगर आप छः से आठ हफ्ते अपनी इस तरह की केयर करती हैं तो आप बिल्कुल नॉर्मल रूटीन लाइफ में आ सकती हैं और इसका आपकी बॉडी को कोई भी ऐसा वेयर एंड टेयर नहीं होगा और किसी भी तरह का कोई इन्फेक्शन नहीं होगा। जब आपकी डाइट अच्छी होगी, आपकी बॉडी इम्यूनिटी अच्छी होगी तो आपको इन्फेक्शन के चांसेस भी कम हो जाएंगे। अच्छा, फर्दर मोर इसके साथ ये तो डाइट का हो गया और आपकी केयर का हो गया। जब आप डिस्चार्ज होते हैं हॉस्पिटल से तो आपका गायनोकोलॉजिस्ट आपको कुछ सप्लीमेंट्स एडवाइस करता है, आयरन, कैल्शियम, व्हाटएवर जो आपकी बॉडी की ज़रूरत है। तो प्लीज़ उसमें लापरवाही मत कीजिए, आप अपने सप्लीमेंट्स रेगुलर लीजिए ताकि आपकी इम्यूनिटी भी बूस्ट हो, आपकी बॉडी में एच बी लेवल नॉर्मल रहे, खून की कमी ना हो, कैल्शियम की कमी ना हो और डाइट के साथ साथ ये सप्लीमेंट्स आपकी बॉडी को रीबिल्ड होने में हेल्प कर सकते हैं। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा। किसी भी क्वेश्चन के सिलसिले में या केस के सिलसिले में आप मुझसे डिस्कस करना चाहें तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल कीजिएगा। फ़ी अमान अल्लाह।